एंटीजेंस वो मॉलिक्यूल्स हैं जो कि एंटीबॉडीज़ के साथ रिएक्ट करते हैं। इम्यूनोजेंस वो मॉलिक्यूल्स हैं जो कि इम्यून रिस्पॉन्स को इंड्यूस करने की कैपेसिटी रखते हैं। ज़्यादातर केसेस में जो एंटीजेंस हैं वो इम्यूनोजेंस होते हैं और ये दोनों टर्म्स जो हैं Antigen और Immunogen, ये दोनों इंटरचेंजेबल टर्म्स हैं। अक्सर एंटीजेंस Immunogen होते हैं, मींस कि वो इम्यून रिस्पॉन्स को एलिसिट करने की या इंड्यूस करने की कैपेसिटी रखते हैं। किसी भी Immunogen या Antigen की सरफेस पे मौजूद जो इम्यूनोलॉजिकली एक्टिव रीजन है उसे हम एपिटोप कहते हैं। ये एपिटोप किसी भी एंटीबॉडी की सरफेस के साथ अटैच हो सकता होता है या ये किसी भी Antigen स्पेसिफिक मेम्ब्रेन रिसेप्टर के साथ अटैच होता है जो कि लिम्फोसाइट की सरफेस पे मौजूद हो सकता है। सो, कोई भी रिसेप्टर हो जो कि Antigen स्पेसिफिक हो, मतलब जिस तरह का Antigen है उसका स्पेसिफिक रिसेप्टर जो कि लिम्फोसाइट पे मौजूद होगा उसके साथ जाके एपिटोप बाइंड करेगा और या फिर उन एंटीबॉडीज़ के साथ जो कि सिक्रीट हो रही होती हैं। इस एपिटोप को हम एंटीजेनिक डिटर्मिनेंट भी कहते हैं। इस डायग्राम में जैसे आपको नज़र आ रहा है कि जो एपिटोप या एंटीजेनिक डिटर्मिनेंट है वो किसी भी सरफेस ऑफ Antigen पे मौजूद हो सकता है या किसी भी सरफेस ऑफ Immunogen पे मौजूद हो सकता है और ये फर्दर बहुत स्पेसिफिक रिसेप्टर के साथ जाके बाइंड करेगा। अब जैसे यहाँ एंटीबॉडी ए जो है वो अपने स्पेसिफिक एपिटोप के साथ अटैच हो सकती है क्योंकि उसकी बाइंडिंग साइट जो है वो बिल्कुल स्पेसिफिक है उस एपिटोप के लिए, जबकि एंटीबॉडी बी जो है वो एक और डिफरेंट स्ट्रक्चर वाले एपिटोप के साथ अटैच हो सकती है क्योंकि उसकी स्पेसिफिसिटी जो सेकंड टाइप का एपिटोप है उसके लिए है। किसी भी Antigen पे मौजूद एपिटोप जाकर एंटीबॉडी के साथ अटैच होगा और एंटीबॉडी का जो रीजन Antigen के एपिटोप के साथ अटैच होता है वो बेसिकली पैराटोप है, वो वेरिएबल डोमेन है। वेरिएबल डोमेन के अंदर जो साइट मौजूद है एंटीबॉडी पे या टी सेल के रिसेप्टर पे और वो जाके स्पेसिफिकली एपिटोप के साथ अटैच होती है, उस साइट को हम पैराटोप कहते हैं। यानी Antigen का एपिटोप और एंटीबॉडी का पैराटोप ये आपस में दोनों इंटरेक्ट करते हैं जो Antigen एंटीबॉडी इंटरेक्शन है उसके अंदर। और इसमें जो एंटीबॉडी है ये भी जाके Antigen के एपिटोप के साथ इंटरेक्ट कर सकती है या टी सेल्स की सरफेस पे मौजूद जो रिसेप्टर है जिसे हम टीसीआर या टी सेल रिसेप्टर कहते हैं, ये पैराटोप उसके अंदर भी मौजूद हो सकता है जो कि जाकर डिफरेंट किस्म के Antigen के एपिटोप के साथ इंटरेक्ट करने की कैपेसिटी रखता है।
जहाँ तक एंटीजन्स की केमिकल नेचर का ताल्लुक है तो ये डिफरेंट तरह के हो सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल बहुत से ऐसे इम्यूनोजेंस हैं जो कि प्रोटीन इन नेचर होते हैं और कभी कभार तो ये प्रोटीन्स प्योर प्रोटीन्स होती हैं और इसके अलावा ये प्रोटीन्स ग्लाइकोप्रोटीन्स या लिपोप्रोटीन्स की फॉर्म में भी इम्यूनोजेनिक हो सकती हैं। जनरली जो प्रोटीन्स हैं ये बहुत अच्छे इम्यूनोजेंस हैं, इनके लिए बॉडी ख़ासा स्ट्रॉन्ग इम्यून रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करती है। प्योर पॉलीसेकेराइड्स या लिपोपॉलीसेकेराइड्स भी इम्यूनोजेंस हैं और गुड इम्यूनोजेंस हैं। जहाँ तक न्यूक्लिक एसिड्स हैं ये बहुत ज़्यादा इम्यूनोजेनिक नहीं होते, लेकिन अगर जो न्यूक्लिक एसिड है वो इस टाइप का हो जैसे कि सिंगल स्ट्रैंडेड हो और या फिर ऐसा हो कि उसका प्रोटीन के साथ कम्प्लेक्स बना हुआ हो, तो ऐसी सूरत में जो इम्यूनोजेंस हैं न्यूक्लिक एसिड इन नेचर वो ज़्यादा इम्यूनोजेनिक होते हैं। मसलन सिंगल स्ट्रैंडेड जो न्यूक्लिक एसिड है that can be from some viral body, तो उसमें सिंगल स्ट्रैंडेड न्यूक्लिक एसिड या फिर उसका कम्प्लेक्स हो अगर प्रोटीन के साथ तो वो ज़्यादा इम्यूनोजेनिक होते हैं। जबकि जो लिपिड्स हैं वो बहुत ज़्यादा इम्यूनोजेनिक नहीं होते, लेकिन ये पॉसिबिलिटी होती है कि वो हैप्टन के तौर पे काम करें। हम फर्दर देखेंगे कि हैप्टन्स क्या हैं। Antigen और एंटीबॉडी का रिएक्शन बहुत स्पेसिफिक होता है। इसकी जो इस इंटरेक्शन की बेस पे ही बहुत सारे डिफरेंट किस्म के टेस्ट किए जाते हैं डायग्नोस्टिक लेबॉर्ट्री के अंदर, जिसमें देखा जाता है कि Antigen या तो आप प्रोवाइड कर देते हैं और आपको एंटीबॉडी मालूम नहीं होती। फॉर एग्जांपल किसी पेशेंट के सीरम में किस टाइप की आपको एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म देखना चाहते हैं और आपको मालूम नहीं है कि whether it is present or not, और आप उस एंटीबॉडी के अगेंस्ट ख़ुद से बना हुआ Antigen देंगे और अगर वो इंटरेक्ट कर जाए तो सर्टेनली ये प्रूव हो जाएगा कि उस पेशेंट में वो इन्फेक्शन मौजूद है, इसीलिए एंटीबॉडी वहाँ पे जो है वो बनी थी उस बॉडी के, उस ह्यूमन के या किसी भी इंडिविजुअल के सीरम से आप इसको चेक कर सकते हैं। इसी तरह से अगर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म है और उसका Antigen आप देखते हैं कि उसके बॉडी के अंदर आप ख़ुद से वहाँ से बॉडी से सीरम ले लेंगे और उसमें आप क्या करेंगे कि उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म मौजूद है तो सर्टनली वो Antigen मौजूद होगा जो कि उसके सरफेस पे मौजूद स्पेसिफिक Antigen है। उसके अगेंस्ट आप एंटीबॉडी देंगे और उनके इंटरेक्शन से ये मालूम कर लेंगे कि ये स्पेसिफिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी के अंदर मौजूद है या नहीं। जो Antigen और एंटीबॉडी की आपस में बाइंडिंग होती है वो खासी वीक फोर्सेस होती हैं, जैसे हाइड्रोजन बॉन्ड है या वान डर वॉल फोर्सेस हैं, उनके ज़रिए Antigen और एंटीबॉडी आपस में बाइंड करते हैं। इनके दरमियान कोवेलेंट बॉन्डिंग नहीं होती।
किसी भी Antigen और एंटीबॉडी का आपस में बाइंड करने की जो एफिनिटी है वो उतनी ही ज़्यादा होगी जितना कि Antigen और एंटीबॉडी की बाइंडिंग साइट आपस में अच्छे से फिट इन हो रही हो। क्योंकि जो Antigen है और एंटीबॉडी है ये आपस में वीक फोर्सेस के साथ जुड़े हुए होंगे। तो जितना ज़्यादा अच्छी फिटिंग होती है Antigen और एंटीबॉडी की, उतने ही ज़्यादा एफिनिटी के साथ ये आपस में बाइंड करते हैं। और अगर एक दफ़ा एक Antigen आता है और उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बॉडी के अंदर प्रोड्यूस हो रही होती हैं और उनके दरमियान जो वो बाइंडिंग बनती है वो हर सक्सेसिव एक्सपोजर पे ज़्यादा इंक्रीज़ होती जाती है। क्योंकि जब सेकंड टाइम वही Antigen बॉडी के अंदर आता है तो वहाँ पे पहले से मौजूद स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ उसके उस इन्फेक्शियस एजेंट के अगेंस्ट मौजूद होती हैं, सो वो आपस में ज़्यादा अच्छे से ज़्यादा एफिनिटी के साथ बाइंड कर सकती हैं। डिफरेंट टाइप्स हैं एंटीजन्स की जिन्हें हम फर्दन फर्दन देखेंगे कि इनमें क्या डिफरेंस है। एक टाइप के एंटीजन्स वो होते हैं जिन्हें हम एक्सोजिनस एंटीजन्स कहते हैं। आ, कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसकी सरफेस पे डिफरेंट एंटीजन्स मौजूद होंगे वो जब बॉडी के अंदर एंटर होता है या बॉडी के सिस्टम के अंदर एंटर होता है और फिर उसमें बॉडी के सर्कुलेटरी सिस्टम में ये आके उसके बॉडी के डिफरेंट फ्लूइड्स के अंदर सर्कुलेट करने लगता है, तो स्पेसिफिक किस्म के सेल्स हैं बॉडी के अंदर जो कि इसको ट्रैप करते हैं। ये सेल्स Antigen प्रेजेंटिंग सेल्स कहलाते हैं। ये क्या करते हैं कि जैसे ही कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म या कोई एक्सोजिनस Antigen बॉडी के अंदर एंटर हुआ तो ये उसको फेगोसाइटोज कर लेंगे, मतलब फेगोसाइटोसिस के थ्रू इसको इनगल्फ कर लेंगे। अब इनगल्फ करने के बाद इसकी प्रोसेसिंग होगी। Antigen प्रेजेंटिंग सेल जो है वो क्या करेगा कि इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को आ, इसकी तोड़-फोड़ करेगा और इसके डिफरेंट एंटीजन्स को सरफेस के ऊपर शो करेगा, जिसकी वजह से हम इन सेल्स को Antigen प्रेजेंटिंग सेल्स कह रहे हैं, because it has the capability to present antigen on the surface of cell. इसमें डिफरेंट तरह के बैक्टीरिया, डिफरेंट तरह के वायरसेस और फंजाई हो सकते हैं, because ये सब वो एंटीजन्स हैं जो कि फॉरेन इन नेचर हैं, मींस एक्सोजिनस एंटीजन्स हैं। कुछ ऐसे एंटीजन्स भी होते हैं जो स्टार्ट में तो एक्सोजिनस एंटीजन्स होते हैं, लेकिन उसके बाद वो बॉडी के अंदर काफ़ी अर्से तक रिजाइड करने की वजह से ये एंडोजिनस एंटीजन्स बन जाते हैं। जैसा कि आप देखते हैं कि डिफरेंट किस्म के जो वायरसेस हैं, because virus एक ऑब्लिगेट पैरासाइट है, तो जो इंट्रासेलुलर वायरसेस हैं वो बेसिकली तो एक्सोजिनस एंटीजन्स थे, लेकिन उसके बाद वो सेल के अंदर आ जाते हैं, इंट्रासेलुलर इन नेचर हो जाते हैं, फिर वहीं पर रेप्लिकेट कर रहे होते हैं बॉडी के सेल्स के अंदर बार बार। सो ये एंडोजिनस एंटीजन्स के तौर पे एक्ट करते हैं।
एंडोजिनस Antigen हम उसको कहते हैं जो कि बॉडी का अपना ही सेल होता है या कोई अपना ही फ्रेगमेंट हो सकता है या कोई एंटीजेनिक प्रोडक्ट हो सकती है जो कि बॉडी के अपने ही सेल्स ने प्रोड्यूस की है। होता क्या है कि जो मैक्रोफेजेस हैं इन एंडोजिनस एंटीजेंस को पिक करते हैं और फिर उसके बाद इसकी प्रोसेसिंग करते हैं और फिर इसको सरफेस पे शो करते हैं और अल्टीमेटली जो साइटोटॉक्सिक टी सेल्स हैं वो इन एंटीजेंस को जो है किसी भी एपीसी की सरफेस पे या मैक्रोफेज की सरफेस पे देख के डिटरमिन करते हैं और उसको एक्सेप्ट करते हैं। अल्टीमेटली इसको फिर प्रोसेस किया जाता है। जो साइटोटॉक्सिक टी सेल्स हैं ये बेसिकली साइटोटॉक्सिसिटी से रिलेटेड हैं, मींस ये सेल की किलिंग कर देते हैं, उसको मार देते हैं। तो अगर कोई ऐसा एंडोजिनस Antigen है जो कि किसी भी सेल की सरफेस पे, मैक्रोफेज की सरफेस पे शो हो रहा है और ultimately it is being exposed to the cytotoxic T cell and is determined by the presence of TCR on the surface of cytotoxic T cell, तो होगा क्या कि अल्टीमेटली उसको उस सेल को जो है किल किया जाएगा। डिफरेंट तरह के ब्लड ग्रुप के एंटीजन्स हैं। इसी तरह से हिस्टोकम्पैटिबिलिटी ल्यूकोसाइट एंटीजन्स हैं जो कि सेल की सरफेस पे मौजूद होते हैं, जिसे हम एच एल ए भी कहते हैं, या इसे मेजर हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कम्प्लेक्स या एम एच सी भी कहा जाता है। थर्ड टाइप के जो एंटीजन्स हैं वो ऑटो एंटीजन्स हैं। ऑटो एंटीजन्स एक्चुअली वो नॉर्मल प्रोटीन्स या वो कम्प्लेक्स ऑफ प्रोटीन्स हैं जो कि किसी न्यूक्लिक एसिड के साथ कम्प्लेक्स के फॉर्म में हो सकते हैं, जैसा कि प्रोटीन जो है वो डीएनए के साथ या आरएनए के साथ कम्प्लेक्स बनाए। लेकिन ये ओरिजिनली तो नॉर्मल प्रोटीन्स ऑफ बॉडी हैं या complex of protein with nucleic acid हैं, लेकिन नॉर्मल हैं। इनके अगेंस्ट इम्यून सिस्टम ने कोई भी अटैक नहीं करना होता। लेकिन होता क्या है कि जब कोई इंडिविजुअल ऑटो इम्यून डिजीज़ से सफ़र कर रहा होता है जिसमें कि उसका अपना ही इम्यून सिस्टम उसके अपने ही बॉडी को अटैक कर रहा होता है, क्योंकि ये मिसडायरेक्टेड इम्यून सिस्टम होता है, इसमें बॉडी सेल्फ और नॉन सेल्फ की पहचान को ख़त्म कर देती है और उसका किसी भी इंडिविजुअल का अपना ही इम्यून सिस्टम उसके अपने ही सेल्स को और अपने ही टिश्यूज़ को अफेक्ट करना शुरू कर देता है। ऐसी सूरत में जो ये नॉर्मल प्रोटीन्स हैं या complex of proteins with nucleic acid हैं, इनको Antigen के तौर पे यानी ऑटो Antigen के तौर पे प्रेजेंट किया जाता है और इम्यून सिस्टम अपनी ही बॉडी का इम्यून सिस्टम इनको अटैक करके ख़त्म करने की कोशिश करता है। नॉर्मल कंडीशन में तो इम्यून सिस्टम ने इसको टारगेट ही नहीं करना होता, लेकिन चूँकि अब ऑटो इम्यून सिस्टम के अंदर वही नॉर्मल प्रोटीन्स जो हैं वो एक ऑटो Antigen के तौर पे काम कर रही होती हैं, तो इसकी डिफरेंट रीजंस हो सकती हैं, जैसा कि कुछ जेनेटिक रीजंस हो सकते हैं या एनवायरमेंटल फैक्टर्स हो सकते हैं।
जैसा कि नॉर्मल इम्यूनोलॉजिकल जो टॉलरेंस है ऐसे एंटीजन्स की, वो ख़त्म हो जाती है पेशेंट के अंदर। और डिफरेंट किस्म की न्यूक्लियोप्रोटीन्स या न्यूक्लिक एसिड्स जो हैं, उनके अगेंस्ट बॉडी अपना ही इम्यून इम्यून सिस्टम एक्टिव करके उसको बॉडी का अपना इम्यून सिस्टम अटैक करने लगता है और ऐसे एंटीजेंस को हम एक्चुअली ऑटो एंटीजेंस कहते हैं। कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि इम्यूनोजेनिसिटी को इन्फ्लुएंस करते हैं। फॉर एग्जांपल फॉरेननेस है। कोई भी मॉलिक्यूल सेल्फ या नॉन सेल्फ के तौर पे जब रिकग्नाइज होता है तब इम्यून सिस्टम ये डिसीजन लेता है कि इसके अगेंस्ट कैसा अटैक होना चाहिए। जो मॉलिक्यूल सेल्फ होते हैं वो इम्यूनोजेनिक नहीं होते क्योंकि हम उन सेल्फ मॉलिक्यूल्स के अगेंस्ट टॉलरेंट होते हैं। सो, उनको आ, हम नहीं कह सकते कि ये बहुत ज़्यादा इम्यूनोजेनिक किस्म के मॉलिक्यूल्स हैं because उनके अगेंस्ट तो इम्यून रिस्पॉन्स एलिसिट ही नहीं होना होता। सो, कोई भी मॉलिक्यूल अगर इम्यूनोजेनिक इन नेचर होगा तो यकीनन वो नॉन सेल्फ होगा या वो फॉरेन होगा, इसीलिए उसके अगेंस्ट बॉडी अपना इम्यून इम्यून सिस्टम इंड्यूस करेगी। दूसरा इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है मोलेकुलर साइज़ का। जो इम्यूनोजेंस हैं वो अगर बहुत ही स्मॉलर इन साइज़ हों तो वो बहुत ज़्यादा इम्यूनोजेनिक नहीं होते। जैसे फॉर एग्जांपल हैप्टेंस हैं, because उनका जो मोलेकुलर साइज़ है वो बहुत ही छोटा है, तो क्या होता है कि उन्हें इम्यूनोजेनिक होने के लिए अपना अटैचमेंट करना पड़ता है कुछ स्पेसिफिक प्रोटीन्स के साथ, और वो प्रोटीन्स जो हैं उन्हें हम कैरियर प्रोटीन्स कहते हैं। सो हैप्टेंस अकेले इम्यूनोजेनिक नहीं होते। इसी तरह से जब हम मोलेकुलर वेट की बात करते हैं तो वन हंड्रेड थाउजेंड प्लस जो मोलेकुलर वेट के इम्यूनोजेंस हैं वो पोटेंट किस्म के इम्यूनोजेंस होते हैं, उन क्योंकि उनका मोलेकुलर वेट ज़्यादा होता है और वो ज़्यादा अच्छा इम्यून रिस्पॉन्स दे एलिसिट कर सकते हैं। और ऐसे इम्यूनोजेंस या ऐसे मॉलिक्यूल्स जिनका जो मोलेकुलर वेट है वो टेन थाउजेंड से भी स्मॉलर होता है, वो फिर काफ़ी वीक Immunogen होते हैं। और जैसा कि डिफरेंट किस्म के अमाइनो एसिड्स हैं तो वो फिर स्मॉलर इन साइज़ होने की वजह से बहुत स्ट्रॉन्ग इम्यून रिस्पॉन्स नहीं दे, दे सकते, सो उनकी इम्यूनोजेनिसिटी जो होगी वो वीक होगी। तीसरा अहम जो पॉइंट है वो ये है कि केमिकल स्ट्रक्चर कितना कम्प्लेक्स है। जितना कोई सब्सटेंस ज़्यादा कम्प्लेक्स होगा केमिकली, उतना ही ज़्यादा इम्यूनोजेनिक होगा, क्योंकि अमाइनो एसिड्स जो हैं वो होमोपोलीमर के तौर पे भी मौजूद हो सकते हैं और वो हेट्रोपोलीमर के तौर पे भी मौजूद हो सकते हैं।
जो हेट्रोपोलीमर्स होंगे उसमें दो या तीन या डिफरेंट तरह के अमाइनो एसिड्स जो हैं वो आपस में मिलके जो है इम्यून रिस्पॉन्स एलिसिट करने के काबिल हो जाएंगे, हेट्रोपोलीमर बना रहे होंगे। सो हेट्रोपोलीमर जो है वो ज़्यादा कम्प्लेक्स होगा क्योंकि उसमें दो या तीन डिफरेंट तरह के अमाइनो एसिड्स जुड़े हुए हैं। जो होमोपोलीमर्स हैं उसमें एक ही टाइप के अमाइनो एसिड्स होंगे, सो वो लेस कॉम्प्लेक्स होगा। अगर वो लेस कॉम्प्लेक्स होगा तो उसकी उस वो लेस इम्यूनोजेनिक होगा। और जो हेट्रोपोलीमर है उसमें डिफरेंट टाइप के अमाइनो एसिड्स हैं, मोर कॉम्प्लेक्स है, so more immunogenic in nature है। Antigen के जो डिटर्मिनेंट्स हैं या जो एपिटोप्स हैं, जो हमने बात की कि ये स्मॉल केमिकल ग्रुप्स हैं जो कि Antigen के सरफेस पर मौजूद हैं और ये बेसिकली किसी भी एंटीबॉडी के साथ या टी सेल के रिसेप्टर के साथ इंटरेक्ट करते हैं। तो एक Antigen ऐसा है जिसकी सरफेस पे डिटर्मिनेंट्स या एपिटोप्स जो है ना ज़्यादा टाइप के हैं, तो यकीनन वो ज़्यादा Immunogen इन नेचर होगा। डिफरेंट एंटीजेंस पे डिफरेंट तरह के डिटर्मिनेंट्स हो सकते हैं। अगर एक Antigen मल्टीवेलेंट हो, मतलब उसको उसकी सरफेस पे मौजूद एपिटोप्स डाइवर्स नेचर के हों, तो ऐसे डिटर्मिनेंट जो होते हैं वो उस Antigen को ज़्यादा Immunogen बना देते हैं। एक डिटर्मिनेंट जो है वो रफली पाँच अमाइनो एसिड या शुगर के साइज़ का तकरीबन होता है और ओवरऑल जो स्ट्रक्चर है इस एपिटोप का, जो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर है, ये बेसिक क्राइटेरिया है किसी भी एंटीजेनिक स्पेसिफिसिटी के लिए, क्योंकि हमने ये चीज़ देखी कि जो एपिटोप है वो बहुत स्पेसिफिक है for paratope which is present on the surface of antibody और टी सेल रिसेप्टर। सो उसकी जो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर है वो अगर अच्छे से फिट इन नहीं हो सकता एंटीबॉडी के साथ, तो वो एपिटोप स्पेसिफिकली किसी और एंटीबॉडी के साथ तो इंटरेक्ट करेगा ही नहीं, क्योंकि उसकी रिस्पेक्टिव एंटीबॉडी होगी जिस पे अच्छे से इस एपिटोप के फिट इन होने के लिए जो स्ट्रक्चर है मौजूद। जैसे आप देखते हैं कि एंजाइम्स हैं, वो लॉक एंड की का आपको जो है मेथड याद होगा कि एंजाइम्स जो हैं वो अपनी स्पेसिफिक साइट के साथ आके ही बाइंड करते हैं ना। इसी तरह से जो एपिटोप्स हैं ये भी इंतहाई स्पेसिफिक हैं अपनी बाइंडिंग साइट के लिए। फिर किसी भी Antigen की जो फ़िज़िकल फॉर्म है ये बहुत अहम होती है। जो पर्टिकुलर एंटीजेंस होते हैं वो ज़्यादा Immunogen होते हैं रादर देन वो एंटीजेंस जो कि सॉल्युबल इन नेचर हों। इसी तरह से जो डीनेचर्ड एंटीजेंस हैं वो ज़्यादा Immunogen होंगे और जो नेटिव किस्म के एंटीजेंस हैं वो उतने ज़्यादा Immunogen नहीं होते।
किसी भी एक स्पीशीज़ के जो डिफरेंट इंडिविजुअल्स हैं उनके अंदर मौजूद कोई ख़ास टिशू एक ही तरह के एंटीजन्स रखता होता है जो कि स्पीशीज़ स्पेसिफिक एंटीजन्स होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम ब्लड की बात करते हैं तो डिफरेंट किस्म की ह्यूमन ब्लड प्रोटीन्स हैं। इसी तरह से जो एनिमल के अंदर ब्लड है उसके अंदर एनिमल ब्लड प्रोटीन्स मौजूद होंगी। और अगर हम इसका डिफरेंस देखना चाहें तो human blood protein is quite different from that of the animal blood protein और इसको हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। क्योंकि जब हम Antigen और एंटीबॉडी का रिएक्शन करवाते हैं तो चूँकि हर स्पीशीज़ के स्पेसिफिक टिश्यू पे मौजूद Antigen स्पेसिफिक है, सो उसका जो इंटरेक्शन होगा वो स्पेसिफिक एंटीबॉडी के साथ ही होगा। इसलिए Antigen और एंटीबॉडी का रिएक्शन करवा के हम ह्यूमन ब्लड प्रोटीन्स को एनिमल ब्लड प्रोटीन से बड़ी आसानी से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। किसी भी स्पीशीज़ के ऑर्गन्स या टिश्यूज़ के अंदर स्पेसिफिक किस्म के एंटीजन्स मौजूद होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जो प्रोटीन्स हैं जो कि ब्रेन के या किडनी के स्पेसिफिक प्रोटीन्स हैं या लेंस प्रोटीन्स हैं किसी भी एक स्पीशीज़ के अंदर, तो उनकी स्पेसिफिसिटी सम टाइम किसी दूसरी स्पीशीज़ के उन स्पेसिफिक सेल्स के साथ मैचिंग हो सकती है। क्योंकि वो अगर क्योंकि ऑर्गन सेम होगा। अगर ब्रेन सेल है किसी एक स्पीशीज़ का, उसके अंदर मौजूद जो प्रोटीन्स हैं वो brain of brain protein of some other species के उनके दरमियान थोड़ी स्पेसिफिसिटी हो सकती है, मैचिंग हो सकती है। इसके अलावा जेनेटिक फैक्टर्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी Antigen, किसी भी सब्सटेंस की इम्यूनोजेनिसिटी को डिटरमिन करने के लिए। आ, कुछ ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो कि अगर एक स्पीशीज़ के अंदर हों तो इम्यूनोजेनिक रिस्पॉन्स एलिसिट कर सकते हैं, जबकि किसी और स्पीशीज़ के अंदर वो उतने इम्यूनोजेनिक नहीं होते। तो आ, किसी भी आ, जो एंटीजेनिक सब्सटेंस है उसके इम्यूनोजेनिसिटी को डिटरमिन करने के लिए जो अहम किरदार अदा कर रहे हैं वो उस ऑर्गेनिज्म के जेनेटिक फैक्टर्स हैं जिसके अंदर वो इम्यून रिस्पॉन्स प्रोड्यूस कर रहा है। कोई भी स्पीशीज़ है या कोई भी इंडिविजुअल है तो there is a possibility कि उनके अंदर वो जीन्स ही ना हो जो कि रिसेप्टर प्रोड्यूस करने वाले जीन्स हैं, जैसा कि बी सेल की सरफेस पर मौजूद जो रिसेप्टर्स हैं जो कि Antigen स्पेसिफिक रिसेप्टर्स होते हैं, या टी सेल्स की सरफेस के ऊपर जो रिसेप्टर्स होते हैं जिन्होंने अल्टीमेटली Antigen के साथ इंटरेक्ट करना होता है, हो सकता है वो रिसेप्टर ही प्रोड्यूस ना हो रहे हों उस इंडिविजुअल के अंदर, उसके अंदर वो जीन्स ही मौजूद ना हो जो इन बी सेल या टी सेल रिसेप्टर्स को प्रोड्यूस कर सकें। तो नतीजा क्या होगा कि वो एंटीजेंस तो आके ना बी सेल के ऊपर कोई सर, उसका रिस्पेक्टिव रिसेप्टर मौजूद है ना टी सेल पे मौजूद है, तो वो उसके साथ इंटरेक्ट नहीं कर सकेगा और अगर इंटरेक्ट नहीं करेगा तो सर्टनली बॉडी इम्यून रिस्पॉन्स नहीं देगी। सो वो लेस इम्यूनोजेनिक होगा फॉर that particular species. और ये भी हो सकता है कि कोई ऐसे जीन्स उनके अंदर मौजूद ना हो जो कि एपीसी की सरफेस, because एक फैक्टर नहीं है, फैक्टर्स बहुत सारे हैं किसी एक इम्यून रिस्पॉन्स को प्रॉपरली काम करने देते हैं जो, क्योंकि अगर वो जीन्स जो कि एपीसी की स्पेसिफिक प्रेजेंटेशन ऑफ Antigen के लिए रिलेटेड हैं, वो अगर जीन्स लैकिंग हैं किसी इंडिविजुअल के अंदर तो भी जो Antigen प्रेजेंटिंग सेल होगा वो Antigen को हेल्पर टी सेल के सामने जो है प्रेजेंट ही नहीं कर सकेगा। अगर एपीसीज प्रॉपरली काम नहीं कर रहे और एपीसीज की सरफेस पे Antigen की प्रेजेंटेशन प्रॉपर नहीं है तो हेल्पर टी सेल जो है वो Antigen को ज़ाहिर है कि रिकग्नाइज ही नहीं कर रहा, उसके साथ अटैचमेंट ही नहीं हो रही, तो फिर यकीनन ना हेल्पर टी सेल आगे साइटोटॉक्सिक टी सेल को अफेक्ट करेगा, ना ही वो आगे बी सेल को अफेक्ट करेगा और ना ही उतना अच्छा इम्यून रिस्पॉन्स बॉडी जो है वो प्रोड्यूस कर सकेगी। सो, वो जेनेटिक फैक्टर्स जो कि एपीसीज को इस काबिल बनाते हैं कि वो एंटीजेंस को जो टी सेल्स के हैं उनके सामने प्रेजेंट कर सकें, अगर वो जीन्स प्रॉपरली काम नहीं कर रहे तो भी इम्यूनोजेनिक रिस्पॉन्स उतना अच्छा बॉडी का नहीं होता। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट फैक्टर है एज का, जो कि इम्यूनोजेनिसिटी को डिटरमिन करता है। जो बहुत ही कम एज होती है जिन इंडिविजुअल्स की, बहुत यंग होते हैं या बहुत ओल्ड होते हैं, तो उनके अंदर इम्यून रिस्पॉन्स बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं होता, उनका इम्यून सिस्टम उतना अच्छे से फंक्शन नहीं कर रहा होता जितना कि यंग लोगों का करता है। तो बेबीज़ के अंदर भी बहुत कम इम्यून रिस्पॉन्स होता है और इम्यून सिस्टम इतना डेवलप नहीं होता, और ओल्ड एज में भी जो इम्यून रिस्पॉन्स है वो वक्त के साथ साथ डिमिनिश कर जाता है। इसके अलावा जो किसी भी Antigen को जब बॉडी के अंदर एंटर होता है और वो फेगोसाइटोज होता है, तो जो Antigen इजीली फेगोसाइटोज हो जाता है वो ज़्यादा इम्यूनोजेनिक इन नेचर होता है, मतलब जो ज़्यादा तेज़ी के साथ डिग्रेड हो रहा होता है वो ज़्यादा इम्यूनोजेनिक Antigen होता है। इसकी एक वजह ये होती है कि जो टी डिपेंडेंट एंटीजेंस हैं, मतलब वो एंटीजेंस हैं जो कि टी सेल को इन्वॉल्व करते हैं फॉर सब्सिक्वेंट इम्यून रिस्पॉन्स, तो वो जो टी सेल्स को इन्वॉल्व करने वाले एंटीजेंस हैं उनको फेगोसाइटोज होने की ज़रूरत होती है।
क्योंकि अगर Antigen बॉडी में आएगा, फेगोसाइटोज होगा, फिर वो टी सेल को जो है फेगोसाइटोज करने वाला सेल अपनी सेल की सरफेस के ऊपर एपिटोप को शो करेगा, Antigen को शो करेगा और अल्टीमेटली जो टी सेल रिस्पॉन्स है वो एलिसिट होगा। तो जो Antigen प्रेजेंटिंग सेल्स को इन्वॉल्व करके टी सेल्स को इन्वॉल्व करते हैं वो Antigen जो हैं ज़्यादा इम्यूनोजेनिक इन नेचर होते हैं। इसके बाद अगली बात ये होती है कि Immunogen या Antigen जो एडमिनिस्टर किया जा रहा है किसी भी बॉडी के अंदर, उसकी डोज कितनी है। अगर Antigen बहुत ज़्यादा हायर डोज में हो और बहुत ज़्यादा या फिर बहुत ही आ, उसकी डोज कम हो तो इम्यून रिस्पॉन्स जो है वो ऑप्टिमम नहीं होता। किसी भी Antigen के बॉडी में एंटर होने के डिफरेंट रूट्स हो सकते हैं। एक तो ये पॉसिबल होता है कि वह सबकुटेनियस रूट के थ्रू एंटर हो जाए, या इंट्रावेनस रूट हो सकता है, जैसा कि किसी भी वेन में डायरेक्टली एंटर होने के बाद सर्कुलेटरी सिस्टम का हिस्सा बन जाए, या फिर इंट्रागैस्ट्रिक रूट होता है। इंट्रागैस्ट्रिक रूट ये होता है जैसे हम ओरली कोई भी फूड लेते हैं तो उसके साथ डिफरेंट किस्म के माइक्रोब्स हमारी बॉडी के अंदर जा सकते हैं, जो कि फिर गैस्ट्रिक पैथवे के थ्रू हमारी बॉडी का हिस्सा बनते हैं और जाके उसमें डिफरेंट किस्म के इन्फेक्शंस कर सकते हैं। जो ऐसे Antigens हैं जो कि इंट्रावेनस रूट से एंटर होते हैं, वो चूँकि ब्लड सर्कुलेशन में डायरेक्टली चले जाते हैं तो सबसे पहले वो स्प्लीन तक पहुंचते हैं, जबकि ऐसे Antigen जो कि सबक्यूटेनियसली एंटर होते हैं वो सबसे पहले लोकल लिम्फ नोड तक पहुंचाए जाते हैं। सो जो रूट है किसी भी Antigen के एडमिनिस्ट्रेशन का वो भी रिस्पॉन्स आपकी बॉडी का डिफरेंट उस उस पर डिपेंड करेगा, because जो रिस्पॉन्स है वो उस रूट पे डिपेंडेंट है जिसके थ्रू Antigen जो है बॉडी के अंदर एंटर हुआ है। जो सबकुटेनियस रूट होता है जिसमें Antigen जो है फर्स्टली लोकल लिम्फ नोड तक लेके जा जाए जाते हैं, वहाँ पे जो ऐसे Antigens हैं सबकुटेनियस रूट से एंटर हो रहे हैं उनके अगेंस्ट ज़्यादा अच्छा इम्यूनोजेनिक रिस्पॉन्स बॉडी दे रही होती है रादर देन वो Antigens जो कि इंट्रावेनस या इंट्रागैस्ट्रिक रूट के थ्रू बॉडी के अंदर एंटर होते हैं। Thank you.